नमस्कार दोस्तों, मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर आपके अपने ही YouTube channel passport helpline पे, जहां पे आपको passport application, documentation, police verification के साथ साथ passport और वीज़ा संबंधित बहुत सारी महत्वपूर्ण जानकारियां दी जाती हैं। और दोस्तों, आज के इस video में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही कॉमन क्वेश्चन के ऊपर। एक बहुत ही मुझे कॉमन कमेंट हमेशा मिलते हैं, बहुत सारे मैसेजेस मिलते हैं, या फिर आज के video में आपको बताऊंगा कि बहुत सारे वैसे लोग जो ये जानना चाहते हैं कि आखिर अगर वो किसी घर में, अगर वो rent पे रह रहे हैं, अगर वो एक किराएदार की तरह किसी के घर में रह रहे हैं, तो आखिर जो है उनका passport कैसे बनेगा, बनेगा कि नहीं बनेगा। इसको लेकर गाइस बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन रहता है लोगों के मन में। वो बेसिकली वो ये जानना चाहते हैं कि अगर वो अपने शहर से दूर, अपने गांव से दूर, किसी दूसरे शहर में, किसी दूसरे के घर में किराएदार की तरह एज अ रेंटर रह रहे हैं, तो आखिर उन्हें जब passport बनवाना होगा तो कैसे बनेगा। क्योंकि इसमें जो है आपका एक पुलिस वेरिफिकेशन का भी प्रोसेस होता है, जिसमें पुलिस जो है फिजिकली आपके एड्रेस पे आकर वेरिफिकेशन करती है कि बंदा सही में यहाँ पे रहता है या नहीं, आसपास के लोगों से पूछेगा और वो ओवरऑल जो है आपके एड्रेस को वेरीफाई करेगा। ऐसे में गाइज अगर उन्हें उस इस बात की सूचना मिल जाती है, या फिर वो अगर यहाँ पकड़ लेते हैं कि यहाँ अभी अपने हाल फिलहाल में ही आए हैं, आप जो है आ, कहीं और से शिफ्ट करके आए हैं, या फिर आपने जिस एड्रेस को डाला है अपने परमानेंट एड्रेस में वो आपका अपना नहीं है, वो आपका सेल्फ परचेज नहीं है, ऐसे कंडीशन में दोस्तों आपका जो पुलिस वेरिफिकेशन जो आ, आ, रिपोर्ट है वो नेगेटिव भी जा सकता है, एडवर्स जा सकता है। कुल मिला जुला के कहें कि पुलिस वेरिफिकेशन आपका फेल हो सकता है। तो बेसिकली गाइज आज के इस video में हम समझेंगे कि अगर कोई बंदा जो है वो rent पे रह रहा है, job के सिलसिले से, काम के सिलसिले से, अपने मेन शहर से दूर कहीं रह रहा है, अगर उसको passport बनवाना हो तो बेसिकली उसे क्या करना चाहिए। तो गाइज यहाँ पे मैं आपको फिर बता दूं, passport के पुलिस वेरिफिकेशन का मेन मकसद, उनका मेन मोटिव ही यही होता है कि इस बात को वेरीफाई करना कि ये बंदा जो है सिटीजन ऑफ इंडिया है या नहीं। ठीक है, सबसे पहला जो आपका होता है आपके नागरिकता की वहाँ पे पहचान की जाती है। दूसरा कि आपके ऊपर कोई पेंडिंग जो है क्रिमिनल चार्जेस तो नहीं है। और ये दोनों ही चीज़ें तभी वेरीफाई हो पाएंगी जब आप, आप अपने एरिए में ही रहेंगे। अगर आप किसी दूसरे शहर में, किसी दूसरे राज्य में शिफ्ट कर जाते हैं तो वहाँ का जो लोकल पुलिस है वो आपका रिकॉर्ड फाइंड आउट नहीं कर पाएगी, ना ही उनके पास कोई आपका ऐसा कुछ डॉक्यूमेंट्स होगा जिससे वो इस बात को वेरीफाई कर पा, पाएगा कि आप यहाँ के प्रॉपर नागरिक हैं। तो यहाँ पे लगभग मान चलते हैं कि 99% जो है चांसेस हैं कि आपका पुलिस वेरिफिकेशन फेल हो जाएगा कि अगर आप किसी दूसरे शहर में जहाँ पे आपका कोई अपना ना हो, जहाँ पे आपका कोई रिकॉर्ड ना हो, जहाँ पे आपका वोटर लिस्ट में नाम ना हो, सिर्फ आप जो है आधार अपडेट करवा के अगर आप किसी एड्रेस पे दावा कर देते हैं तो उस कंडीशन में गाइज आपका जो वेरिफिकेशन है वो 100 परसेंट फेल हो जाएगा, क्योंकि आधार कार्ड को एज ए एड्रेस जो है आ, इसमें कंसीडर नहीं किया जाता है, क्योंकि आधार कार्ड का जो एड्रेस है उसको अपडेट करवाना बाएं हाथ का खेल है। आ, लोग जो है पैसे वैसे दे के किसी तरीके से करवा लेते हैं। ऐसे बहुत सारे सिक्योरिटी थ्रेट्स भी हो सकते हैं, कहीं कोई रोहिंग्या तो ना हो, कहीं कोई बांग्लादेशी तो ना हो, कहीं कोई नेपाली तो नहीं है जो इंडिया में आकर यहाँ का आधार कार्ड बनवाकर किसी के घर पे rent पे रह रहा है और वो भारत का passport बनवा ले। तो ये अपने देश की सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बड़ा थ्रेट होगा। इसीलिए जो भी पुलिस वेरिफिकेशन टीम है उनको सख्त निर्देश दिया गया है जो भी passport डिपार्टमेंट के ऑफिशियल्स होते हैं उनके द्वारा, साथ ही साथ मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर के द्वारा कि जो भी पुलिस वेरिफिकेशन किया जाता है, जितने भी passport एप्लीकेंट्स होते हैं, आप उनका ब्रीफली पता करें कि वो वाकई में सिटीजन ऑफ इंडिया है या नहीं। और जाहिर सी बात है, अगर आप सिटीजन ऑफ इंडिया तभी माने जाएंगे जब आपके नाम से कोई कहीं ना कहीं कुछ प्रॉपर्टी होगी। अब जाहिर सी बात है, भारत का नागरिक अगर आप हैं तो कहीं ना कहीं आपके दादा परदादाओं का कहीं ना कहीं कुछ रिकॉर्ड होगा, कुछ खसरा होगा, कुछ नाम होगा कहीं पे। तो दोस्तों इसीलिए मैं आपको इस video में बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि वहाँ पे जो भी आपको जो अपना परमानेंट एड्रेस भरना है, मैं एक बार फिर से बता रहा हूँ, आपको जो परमानेंट एड्रेस वहाँ पे भरना होता है, दो कॉलम दिए रहते हैं, करेंट का एक परमानेंट का, ठीक है। तो आप जो करेंट एड्रेस दे रहे हैं, जहां पे आप अभी फिलहाल आप रह रहे हैं, मतलब ये कि आप अपने जॉब के या फिर काम के सिलसिले में अभी वहां पे आप रह रहे हैं, लेकिन वो आपका अपना एड्रेस नहीं है, लेकिन आप फिलहाल अभी यहाँ पे रह रहे हैं, तो आपका यहाँ पे वेरिफिकेशन होगा। साथ ही साथ आपको जो परमानेंट कॉलम होता है, आपको उसमें वही एड्रेस भरना है जहां कि आप प्रॉपर निवासी हैं, जहां से आप मूल निवासी हैं। ऐसे में यहां से वेरिफिकेशन होने के बाद जो है passport ऑफिशियल्स के द्वारा आपका जो आपका परमानेंट एड्रेस होगा वहां पे भी जो है आ, वेरिफिकेशन टीम वहां पे जाती है, वो उस बात को वेरीफाई करती है वहां के वोटर लिस्ट से, वहां के आसपास लोगों से कि हाँ ये जो एप्लीकेंट है ये वाकई में यहाँ का है कि नहीं। ऐसे में जब आपके करेंट का और आ, आपका जो परमानेंट एड्रेस है दोनों का वेरिफिकेशन होने के बाद जो है आपका जो रिपोर्ट है वो आरपीओ को भेजा जाता है, जिसके बाद जो है आपके passport का जो प्रोसेसिंग है वो आगे इनिशिएट कर दिया जाता है। बहुत सारे लोग ऐसी गलती करते हैं जो कि rent पे रह रहे हैं और उन्होंने जो है एप्लीकेशन में परमानेंट और अपने करेंट दोनों एड्रेस में सेम वही एड्रेस डाल देते हैं जो कि आप अभी फ़िलहाल दूसरे के घर पे रह रहे हैं। तो ऐसे में 99.9 परसेंट चांसेस है कि आपका वेरिफिकेशन फेल हो जाएगा। अगर आप पुलिस वालों को पैसे वैसे देके अगर आप पास भी करवा लेते हैं तो उसके बाद जब वो रिव्यू में जाएगा एसपी ऑफिस, तो वहाँ का जो उनका इंटेलिजेंस टीम होगा वो इसको पकड़ लेगा कि नहीं ये जो है किसी न किसी इसका कुछ सस्पिशियस तरीके से जो है इसका वेरिफिकेशन हुआ है। उनका अपना इंटेलिजेंस टीम होता है, उनका अपना एक खुफिया तंत्र होता है, वो जो काफ़ी हाईली इंटेलेक्चुअल होते हैं, आप उनको धोखा नहीं दे सकते हैं। ऐसे में दोस्तों बहुत सारे आप में से लोग जो कि फ़िलहाल अभी rent पे रह रहे हैं, अगर आप नया passport बनवाना चाह रहे हैं या फिर आप प्लानिंग कर रहे हैं तो मैं आपको एडवाइस देता हूं कि जब भी आप एप्लीकेशन करें तो वहां पे दो एड्रेस के कॉलम होते हैं। परमानेंट में आपको हमेशा अपने परमानेंट एड्रेस का ही वहां पे डिटेल शेयर करनी है और साथ ही साथ जो सिचु अभी आपका जो करेंट है, करेंट में आप कहीं भी दे सकते हैं, लेकिन आपको याद रखना है कि वहाँ पे आपको हमेशा ये दर्शाना है कि आप वहाँ पे एक साल से ज़्यादा समय से रह रहे हैं। अगर एक साल से कम समय का आप देते हैं तो आपको ऑटोमेटिकली जो है वहाँ पे एप्लीकेशन रिजेक्ट कर दिया जाएगा। सो दोस्तों, ये था टोटल प्रोसीजर, ये था टोटल टाइम लैप्स कि किस तरीके से आपको कौन-कौन सी सावधानी बरतनी है। अगर आप rent पे रहते हैं तो आपको कौन-कौन से स्टेप्स फॉलो करने हैं ताकि आपका जो पुलिस वेरिफिकेशन है आपके passport का वो ईजिली हो जाए और आपका passport जो है बहुत ही आसानी से बन पाए। दोस्तों, अपार्ट फ्रॉम that, अगर आपके मन में कोई और कंफ्यूजन है, किसी तरीके का कोई और डाउट है, तो बेशक आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। साथ ही साथ चैनल के अबाउट सेक्शन में मेरा व्हाट्सएप नंबर है, आप वहां भी मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों, मिलते हैं किसी और video में किसी और नई जानकारी के साथ। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखें। जय हिंद।